तो सर्दियां देखिए पूरे जोरो पर हैं लेकिन जो क्रिकेट फीवर है ना वो हमेशा से ही रहता ही रहता है मुझे भी सर्दी तो लगी रही है और क्योंकि मैं इसमें मोहाली स्टेडियम में हूँ 11 जनुरी को भारत और अफगानिस्तान के बीच यहाँ पर T20 मुकाबला खेला जाएगा I.S. बिंदरा स्टेडियम में और शायद यह लास्ट मैच भी हो शायद इसलिए कहा रहा हूँ कि जो क्रिकेट है ना संभावनाओं का खेल होता है लेकिन इस ग्राउंड की बात करें तो शायद इसलिए कि मुलना पर अलड़ी हम आपको दिखा चुके हैं पूरे तरह तयार है तो इसलिए कहा हूँ कि शायद इस स्टेडियम में भारत और अफगानिस्तान के बीच 11 जनुरी को जो T20 मुकाबला है लेकिन 11 जनुरी की क्या तयारी है वो दिखाएंगे पीछ पे देखे तयारी है रोलर है सब कुछ है काम चल रहा है और मेरे साथ PC के सचीफ दिलशेर खन्ना जी मौझूद होंगे और वो बताएंगे तयारीों को लेके क्योंकि मैं जैसा है उनको वर्ड यूज किया कि लास्ट मैच तो क्या वाकिर लास्ट हो और अभी तक क्या टिकेट सेल हुई है पीछे कुछ काम भी चल रहा है वो भी दिखाऊंगा पहले मैं दिलशेर जी सवाल पूछा हूँ दिलशेर जी क्या ये लास्ट मैच होगा या संभावना क्या है ठीक है वो स्टेडियम तो तयार ही है आपने देखा है अब अगला मैच कब हमें लॉट होता है उस पर डिपेंड करेगा बट जी हमारी प्लैनिंग यही है कि आई पील वहीं पर होगी नई स्टेडियम अच्छा 11 को लेकर क्या तीयारी यहां पर है क्योंकि मैं देखरों कि जो पैविलिन है डिसिंग रूम है या लौंज एरिया वो नीचे यह कुछ काम चल रहा हमारा जी पूरा पैविलियन का जो नीचे ड्रिसिंग रूं जो लॉंग रूम हैं रिसेप्शिन एरिया और ग्राउंड तो राकेज जी हमारे बेस्ट क्यूरेटर ही हैं, तो जो तैयारियां करते हैं, बट हमारी तरफ से हम पूरे मैच को दून दाम से बतलवा रहे हैं। देखे, 11 जनुरी का मैच है, तो टीमे कब आ रही हैं, टिकेट सेल किस्ता से हो रही हैं। टीमे को का जी, मैं एक्जाक शेडूल तो नहीं डिक्स्लोज कर सकता, क्योंकि सेक्यूरिटी रीजन्स हैं उसमें, बट टीमें बस अब 11 को मैच हता, आप ले लिजे के कल परसम से शुरू हो जाएगा एक्शन। टीकेट सेल्स हमारी भी ऑन-lijn पेटियम पे भी चल रही हैं, पेटियम इंसाईडर पर और ऑफ-लाइन, पी-सी-आ के काउंटर में भी चल रही हैं। महाली में, CP-67 मॉल हैं वहां पर चल रही हैं। मनी माजरा में एक नीना बजार नाम का आउटलेट है वहाँ पे चल रही है फिजिकल भी चल रही है और ऑनलाइन भी चल रही है ऑनलाइन तो पेटियमें चैटर पे चल रही है और इस पर रेट भी हमने देखा था कि टिकेट्स हैं जब अच्छी सोर पे है अच्छी सर्दी का मौसम है और फॉग वैसे भी पड़ रही है हम लोग क्योंकि जहां पे रहते हैं जिस चंडेगड महाले की बात करें तो मौसम को लेके क्या लगता है आपको के फॉग ही क्योंकि शाम को मैच होना है प्रेडिक्शन तो वही आप देखे के चार डिग्री पांस डिग्री तक तापमान कम ही जाई जा रहा है देखी इस पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं है बट हम तो यही संभाब ना करेंगे कि उस दिन फॉग मत हो बट हमारे अरेंजमेंट्स फुली इन प्लेस हैं तो जो भी कंटिशन्स इंटरनेशनल मैच की होती हैं वो सारी होंगी अचा मैं फिर से उस बात प्याओंगा कि इस स्टेडियम से तो जब आप छोटे थे आप ग्रिकेट भी खेले हुआ है ना आपने खेला भी वा क्रिकेटर और इक यादें चुड़ी होती है और आपके टीम के रहते पीसे के रहते नेया स्टेडियम बना है मैं ऐसे सचीव नहीं ऐसे एक क्रिकेटर और ऐसे एक आम नागरी की तना पूछना चाहूँगा कि वाकई स्टेडियम ने भारत को भी कहीं आदे दी है जी तो बहुत हिस्टॉरिक हिस्टॉरिक मैचेज हो चुके हैं यहां पर जो मेर को यादा जो मैने यहां पर देखा था स्पेक्टेटर 2011 में इंडिया पाकिस्तान का सेमी फाइनल बट उसके इलावा भी इतने सारे मैचेज उसके पहले भी हो चुके हैं साइट हमारा जो हमने रीफविश्मेंट के रही है लॉंग रूम और ड्रेसिंग रूम की इसमें एक गैलरी भी बनाई है छोटी सी जो मेजर प्रॉमिनेंट मोमेंट्स इस स्टेडिय में रहे हैं वो दिखने को मिलेंगे वो भी आप तो कल परसो जब अन्वेल होगा तो अधर चल जाएगा तो और नए स्टेडिय में हम एक एक्स्पिरिंस एंटर भी बना रहे हैं ताकि जो जो पिंजाब क्रिकेट असूसियेशन के साथ यादें जूडियां इंडियन क्रिकेट की वो सब देख सकते हैं बहुत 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 शुक्रिया तो 11 जनुरी के लिए मैच में बार बर इसलिए कहा रहा हूँ कि इस स्टेडियम से काफी यादें खिलाडियों के जुड़ी हैं यह वही स्टेडियम है जहां पर सचीन तंदुलकर ने 10,000 रन पूरे किये थे डैब्यू चाहे हम बात करें कई प्लेयरों को यहाँ पे हुआ है कईयों के लिए काफी ठंड तो रहने ने वाली है लेकिन जो धूंद है फोग है वो एक बड़ा इशू है क्या उस दिन रहेगी नहीं रहेगी वो मौसम पे डिसाइड गरेगा लेकिन ठंड में क्रिकेट का मज़ा जरूर मिलेगा विडियो जनलिस्ट अमन के साथ उमेश्रम अन्यूजेटिन मोहाली